Hello everyone, welcome back to my channel XriGyan. और आज की वीडियो में हम कवर करने वाले हैं class-9 की Economics सेक्शन का एक चैप्टर जिसका नाम है the story of village PALAMPUR. ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं। और सबसे पहले देखिए, the purpose of the story is to introduce some basic concept relating to production. In this we go through a story of hypothetical village called PALAMPUR. Hypothetical village का मतलब क्या है, ये एक रियल में कोई ऐसी विलेज नहीं है, बल्कि ये एक इमेजिनरी विलेज है। ठीक है, इमेजिनरी विलेज है। और और क्या, ये कहानी हम बस ये देखने के लिए शुरू कर रहे हैं कि प्रोडक्शन होते कैसी है। चलिए अब आगे देखते हैं। ठीक है, ये देखिए, farming is the main activity in PALAMPUR. Mainly जो भी नॉर्मली विलेजेस होते हैं वहाँ मेन एक्टिविटी क्या होती है, मेन एक्टिविटी होती है farming. Where is several other activities such as small scale manufacturing, small scale manufacturing and dairy transport etcetera. क्या होता है कि स्मॉल स्केल पे मैन्युफैक्चरिंग होती है, कुछ चीज़ें बनती हैं और दूध वगैरह का एक जगह से दूसरी जगह ट्रांसपोर्ट होता है। यही सारे काम जो नॉर्मली ट्रेडिंग होती है, जो व्यापार होता है गांव में, वो यही होता है। These production activities need various types of resources. लेकिन इन प्रोडक्शंस को करने के लिए भी, उन उत्पादों को करने के लिए भी हमें क्या चाहिए, रिसोर्सेज चाहिए, संपदाएं चाहिए, राइट। तो इनको क्या संपदाएं चाहिए ये देख लेते हैं। नेचुरल रिसोर्सेज चाहिए। नेचुरल रिसोर्सेज मतलब क्या, पेड़ पौधे चाहिए हमें, ठीक है, पेड़ पौधे चाहिए। फिर से और भी ढेर सारी चीज़ें होती हैं ना, जैसे लकड़ी हो गया, बांस हो गया, वाटर हो गया है, ये सारी चीज़ें हमें चाहिए। मैन मेड आइटम्स, मैन के द्वारा बनाई गई चीज़ें भी होती हैं ना, जैसे कि टूल्स होते हैं, जितने भी टूल्स वगैरह होते हैं वो भी चाहिए होते हैं हमें, कि भैया मैन मेड आइटम्स भी चाहिए। ह्यूमन एफर्ट, इंसान की मेहनत भी तो चाहिए, बिना मेहनत के तो कुछ होने वाला नहीं है, ठीक है। मनी एटसेट्रा, पैसा भी चाहिए। We read through the story of PALAMPUR, we will learn how various resources combine to produce desired goods and services in the village. ढेर सारी चीज़ों को मिलाकर हम जो बनाना चाहते हैं वो कैसे बनाते हैं। सिर्फ मान लो कि आपको सिर्फ खेती करनी है तो उसके लिए कितनी चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी, हम ये इस चैप्टर से समझेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं introduction part. PALAMPUR is well connected with neighbouring villages and towns. PALAMPUR अपने अड़ोसी पड़ोसी जितने भी गांव हैं और जो छोटे मोटे शहर हैं उनसे काफ़ी अच्छी तरह कनेक्टेड है, वेल कनेक्टेड है। Raiganj a big village, Raiganj एक बहुत बड़ा village है, is three kilometre from, और ये तीन किलोमीटर है PALAMPUR से। And all weather road connected the village to Raiganj and further to the nearest small towns of Shahpur. Shahpur से लेकर रायगंज तक ऐसे रास्तों से हमारा village PALAMPUR कनेक्टेड है जो ऑल वेदर है। ऑल वेदर मतलब किसी भी वेदर में चलती हैं ये रास्ते, ख़राब नहीं होते, कच्चे रास्ते नहीं हैं। Many kinds of transport are visible to this road starting bullock carts यानी कि बैलगाड़ी, ठीक है, तांगा यानी कि घोड़ा गाड़ी, बग्गी यानी कि wooden cart and many other loaded with jaggery यानी कि गुड़ जो होता है ना, मीठा गुड़, उसको जैगरी बोलते हैं। तो गुड़ और ढेर सारे ऐसे व्हीकल्स होते हैं जैसे मोटरसाइकिल, जीप, ट्रैक्टर, इन सब चीज़ों से वहाँ ट्रैवलिंग और जर्नी ट्रांसपोर्ट वगैरह होता है। This village was about four fifty family. इस विलेज में कितनी फैमिलीज हैं? फोर फिफ्टी। गाँव में बहुत ज़्यादा बड़ी बड़ी फैमिली नहीं होती है, यह याद रखिएगा। Belonging to several different different castes, और ये सब अलग अलग कास्ट से बिलोंग करते हैं। The eighty upper class families own the majority of the land in the village. ज़्यादातर जो मेजोरिटी ऑफ the land है, ज़मीन का ज़्यादातर हिस्सा किसके पास है? अपर कास्ट के पास है। एटी परसेंट अस्सी अपर कास्ट के उच्च जाति के लोग हैं और उन्हीं के पास ज़्यादातर ज़मीन है। ये बात आप गांव में ऐसा ही होता है। Their houses some of the quite large, उनके घर नॉर्मल लोगों से थोड़े से बड़े हैं, पक्के के बने हुए हैं यानी कि सीमेंट वगैरह से। Their house some one quite large made of bricks, ईंट की बनी हुई है, विथ सीमेंट प्लास्टरिंग। तो आपने सीमेंट से बने हुए जो ईंट और सीमेंट से बने घर होते हैं वो तो आपने देखे ही होंगे, right. The Dalit S Cs, S C मतलब शेड्यूल कास्ट के जो लोग होते हैं, जो सबसे लोअर क्लास के लोग होते हैं, comprising one third of the population. अगर तीन लोग हैं तो उसमें से एक इंसान क्या है? दलित है, यानी कि लोअर कास्ट का है। लेकिन उनके घर काफ़ी स्मॉल है, मच स्मॉलर हाउसेस, ठीक है। और ये गांव के एक अलग कोने में रहते हैं, ठीक है। और इनके घर किस चीज़ से बने हुए हैं? मड और बांस वगैरह से जो बने होते हैं ना घर, झोपड़ी जिनको कहते हैं, तो वो झोपड़ी वगैरह में रहते हैं ये, ठीक है। यहाँ तक हो गया। Most of this houses electric connection, इनके घर पे भी अब इलेक्ट्रिक कनेक्शंस हो गया। Electric powers all the tubewells in the field and is used in the various type of small businesses. जो इलेक्ट्रिक पावर से चलने वाले ढेर सारे ट्यूबवेल्स वगैरह भी हो गए हैं जिनकी वजह से पानी हर जगह पहुंचता है।
PALAMPUR में दो प्राइमरी स्कूल्स हैं। PALAMPUR has two primary schools, one high एक हाई स्कूल भी है। There is a primary health centre, एक हेल्थ सेंटर भी है जो गवर्नमेंट के द्वारा, सरकार के द्वारा चलाया जाता है, और एक प्राइवेट डिस्पेंसरी भी है जहां कर, मतलब बीमार लोगों का इलाज होता है। The description above shows that PALAMPUR has fairly well developed system. मतलब ऐसा देख के लगता है कि हाँ PALAMPUR लगभग ठीक ठाक डेवलप्ड है। आपको क्या लगता है कमेंट में ज़रूर बता देना। सिस्टम ऑफ रोड्स, मतलब ठीक ठाक से वेल डेवलपमेंट रोड्स भी हैं, ट्रांसपोर्ट भी ठीक ठाक है, इलेक्ट्रिसिटी भी पहुंच गई है, इरिगेशन यानी कि जो मतलब पानी खेतों में हम लगाते हैं सिंचाई के लिए उसकी फैसिलिटी भी ठीक ठाक है, स्कूल्स भी हैं, हेल्थ सेंटर भी है, ठीक है। तो इस हिसाब से PALAMPUR क्या है, लगभग ठीक ठाक डेवलप्ड है। The story of PALAMPUR an imaginary village, यह एक इमेजिनरी विलेज है, ये रियलिटी में है या नहीं ये हमें नहीं पता। We will take us through the different type of production activities in the village. अब जो प्रोडक्शन होता है इस विलेज में डिफरेंट टाइप्स के, उसके बारे में हम देख लेते हैं। Farming is the main production activity. Farming खेती जो है वही मेन है, ठीक है। The other production activities, बाकी के दूसरे प्रोडक्शन एक्टिविटीज़ की अगर हम बात करें तो non farming activities include small manufacturing. कुछ छोटे छोटे होते हैं ना जो खाने की प्लेट वगैरह, डिस्पोजल वगैरह बनाते हैं, कप बनाते हैं, गोबर से ढेर सारे प्रोडक्ट्स आजकल बनते हैं, अगरबत्ती बनती है, गन्ने के जूस के मील होते हैं, ये सारी चीज़ें। उसके बाद ट्रांसपोर्ट है, शॉप कीपिंग है, दुकानें होती हैं, ये कुछ छोटे छोटे काम हैं। We will take a look at both these of type of activities after learning a few general things about production. हम पहले थोड़ा सा प्रोडक्शन के बारे में पढ़ लेते हैं, उसके बाद हम इन चीज़ों के बारे में भी डीपली डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो जो प्रोडक्शन का मेन मकसद है वो क्या होना चाहिए, वो ये होना चाहिए कि हम कुछ ऐसा बनाएं जो जिसकी ज़रूरत हो लोगों को, जो that we want, कुछ ऐसा प्रोड्यूस हो जो हमारी ज़रूरत का हो। There are four requirements for production. हमें किसी भी चीज़ को प्रोड्यूस करने के लिए, उस, उसका उत्पाद करने के लिए चार चीज़ों की ज़रूरत होगी। और ऐसा सर्विसेज के साथ भी है। सर्विसेज वो होती हैं जैसे कि हम टीचिंग करा रहे हैं, आपको पढ़ा रहे हैं, तो ये हमारी तरफ से सर्विसेज हो गई। हम कुछ प्रोड्यूस नहीं कर रहे हैं बल्कि हम अपनी सर्विस प्रोवाइड कर रहे हैं, राइट। तो ये ज़्यादा डिफिकल्ट नहीं है I think. सबसे पहली हमारी जो ज़रूरत है वो है लैंड की, यानी कि ज़मीन की। हमें ज़मीन तो चाहिए, किसी एक जगह तो चाहिए ही, ताकि हम क्या कर सकें, वहाँ पर अपना प्लांट लगा सकें, है ना। उसके बाद देखो, उसके बाद हमें चाहिए नेचुरल रिसोर्सेज, जैसे कि पानी, पानी की ज़रूरत लगेगी, जंगलों की ज़रूरत लगेगी, मिनरल्स की ज़रूरत लगेगी, इन सब चीज़ों की ज़रूरत लगेगी जो कि नेचुरल रिसोर्स हम कह सकते हैं। अब थोड़ा सा और आगे बढ़ते हैं। दस दूसरा रिक्वायरमेंट है लेबर का, यानी कि हमें लोग चाहिए काम करने वाले, बिना लोगों के काम कैसे होगा ज़्यादा बड़ा। The people who will do the work, ठीक है, ऐसे लोगों को लेबर कहेंगे हम। Some production activities require highly educated worker, कुछ चीज़ों में बहुत ही ज़्यादा पढ़े लिखे लोगों की ज़रूरत होती है। Educated workers perform the necessary task, जैसे कोई मशीन चलानी है या आपको कंप्यूटर पे दिन भर बैठकर कोई आप ऑपरेटिंग सिस्टम बनाना शुरू कर रहे हो, कोई गेम बनाने की कंपनी है, तो उसके लिए तो पढ़े लिखे लोग चाहिए। लेकिन मान लो खेतों में काम करने के लिए तो पढ़े लिखे लोगों की ज़रूरत नहीं पड़ती है, है ना। Each working is provided the labour necessary. पढ़े लिखे हो चाहे अनपढ़ हो, लेकिन आपको लेबर तो चाहिए। लेबर दो किस्म के आपको पता चल गए, एजुकेटेड और नॉन एजुकेटेड। कुछ होंगे जो स्मार्ट होंगे, कुछ होंगे जो स्मार्ट नहीं होंगे, लेकिन दो तरह के लेबर्स होंगे, ये आपको पता चल गया। अब हमारी तीसरी रिक्वायरमेंट क्या है? तीसरी रिक्वायरमेंट है फिजिकल कैपिटल की। फिजिकल कैपिटल की, और ये क्या है? ये अलग अलग तरह के इनपुट्स मांगती है। देखो क्या क्या, during the production what are some items that come under physical capital. Physical capital के अंदर क्या क्या आता है, चलो हम देख लेते हैं, ठीक है, एक एक करके देख लेते हैं। फिजिकल कैपिटल में सबसे पहले हमें चाहिए टूल्स एंड मशीनरीज। औजार चाहिए ना हमें, टूल्स चाहिए, मशीन चाहिए, बिल्डिंग्स चाहिए, और ये सारी चीज़ें क्या हो गई हमारे लिए, फिजिकल कैपिटल हो गई। क्या हो गई? Physical capital. तो फिजिकल कैपिटल का एग्जाम्पल आपको याद रहेगा, ठीक है। अगर मान लो आपको अनाज उगाना है, तो अनाज उगाने के लिए अब आपको बैल चाहिए जो खेतों को जोतेंगे, या फिर आपको ट्रैक्टर चाहिए, उसके बाद फर्टिलाइजर चाहिए यानी कि खाद चाहिए, उसके बाद आपको सीड चाहिए, उसके बाद आपको सबसे सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ आपको लैंड चाहिए, ज़मीन चाहिए, तभी तो आप चीज़ें उगाओगे ना। उसके बाद आपको किसान चाहिए, किसान नहीं होंगे तो फिर उगाएगा कौन? आप अगर उगाना जानते भी हो तो आपको हेल्प करने वाले दो एक लोगों की ज़रूरत पड़ेगी, ठीक है। तो देखो अब फार्मर प्लग यानी कि पहले खेत को जोतेगा, ठीक है, उसके लिए मशीन चाहिए, जर मान लो कि उसके बाद कुछ चीज़ें चाहिए होती हैं, उसके बाद देखो टरबाइंस ले लग, ये है, कंप्यूटर है, ऐसे मशीनरी का एग्जांपल है ये बस, और कुछ नहीं। तो इन सब मशीनरी का लगाते हैं हम, और इसको हम क्या कहते हैं, फिक्स्ड कैपिटल कहते हैं। क्या कहते हैं? Fixed capital. अब आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट में है रॉ मटेरियल। हमें रॉ मटेरियल में क्या क्या चाहिए? Raw material and money in hand, ये दो चीज़ें भी चाहिए हमें। हाथ में भी पैसा रखना पड़ेगा क्योंकि जो लेबर काम कर रहे हैं उस लेबर को भी पैसा देना है, कुछ सामान लाना है तो उसके लिए भी पैसा चाहिए, कुछ सामान ख़राब हो गया तो उसके लिए भी पैसा चाहिए, है ना।
ये देखो, money is always required during production to make payments, और कुछ खरीदने के लिए बाय अदर नेसेसरी आइटम्स। हमको जो कुछ भी चाहिए वो पैसे से ही तो मिलेगा। और इस पैसे को हम क्या कहते हैं, जो बिजनेस को चलाने के लिए चाहिए, कंटिन्यू लगता रहेगा। लेबर को पैसा देना है, मशीन खराब हो गई उसमें लगाना है, कुछ रॉ मटेरियल खरीदना है, वो जो पैसा है उसको हम कहते हैं वर्किंग कैपिटल। ठीक है, अब बढ़ते हैं। तो टोटल हमने कितनी चीज़ें देखी, देखो एक तो चाहिए हमको फिक्स्ड कैपिटल, दूसरा चाहिए वर्किंग कैपिटल। फिक्स्ड कैपिटल क्या चाहिए कि हमको बिल्डिंग बनानी पड़ेगी, बिल्डिंग बनाने के लिए पैसा चाहिए, मशीनरी के लिए पैसा चाहिए, ज़मीन खरीदने के लिए पैसा चाहिए, वो हो गया फिक्स्ड कैपिटल। नेक्स्ट हो गया वर्किंग कैपिटल, हम किसी को पगार दे रहे हैं जो वहाँ काम कर रहा है, है ना, उन सब चीज़ों के लिए, तो वो वो हो गया हमारा वर्किंग कैपिटल। और जो एक और जो हमारा कैपिटल है वो है फिजिकल, यानी कि अलग अलग स्टेज पे आपको अलग अलग तरह के फिजिकल कैपिटल्स दिखा देखने पड़ेंगे। और फिजिकल फिजिकल कैपिटल का ही पार्ट है फिक्स्ड कैपिटल और वर्किंग कैपिटल। ठीक है, और land labours, land labour and capital, तीन चीज़ें तो हमने देख ली। ठीक है, अब चलते हैं चौथा रिक्वायरमेंट क्या है। There is fourth requirement to, चौथा एक और रिक्वायरमेंट है, अब ये भी देख लेते हैं। You need you will need knowledge, हमें ज्ञान होना चाहिए, जानकारी होनी चाहिए कि इस इंटरप्राइज को, इस बिजनेस को हमें चलाना कैसे है, तो ये सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। हमें एक नेटवर्क चाहिए ना, जो हमने प्रोड्यूस किया है प्रोड्यूस किया है जो आउटपुट निकाला है, उसे यूज करने के लिए हमें इसको सेल करना पड़ेगा। तो उस सेल करने के लिए हमें एक मार्केट चाहिए, और इसको हम क्या कहते हैं, these days called human. Human के बाद क्या लिखा है, देखो कुछ लिखा है, ह्यूमन कैपिटल, देखो ये रहा। तो we shall learn about human capital, हमें ये भी पढ़ना पड़ेगा कि ह्यूमन कैपिटल क्या होता है। तो ह्यूमन कैपिटल के बारे में हम नेक्स्ट चैप्टर में बात करेंगे। ठीक है, अब देखो, in the picture identify the land, labour and fixed use the. आप इस इमेज को देखो और देखो कि इसमें लैंड भी लगा हुआ है, लेबर भी लगे हुए हैं, मशीनरी भी लगी हुई है, रॉ मटेरियल भी लगा हुआ है, है ना। जो ये मशीनरी है, इंसान है, वो लेबर हो गए, जिस ज़मीन पर काम हो रहा है वो लैंड हो गया। ठीक है, तो ये सारी चीज़ें तो एकदम ईजी हैं। किसी भी प्रोडक्शन को करने के लिए हमें चारों चीज़ों को क्या करना पड़ेगा, एक साथ जोड़ना पड़ेगा, ऑर्गेनाइज्ड करना पड़ेगा, अरेंज करना पड़ेगा, तब हम क्या कर पाएंगे। देखो, लेबर को भी एक जगह एक साथ रखना पड़ेगा, ले और लैंड को भी, लेबर को भी, फिजिकल कैपिटल को भी, ह्यूमन कैपिटल को भी, हम इन सबको जोड़ना पड़ेगा। तभी अकेला लेबर भी कुछ नहीं करता, मशीनें अगर खरीद के रख दी तो मशीनें थोड़ी ना अपने आप बनाएंगी, मशीनें भी नहीं कर सकती। बिल्डिंग अब बना के छोड़ दिया तो बिल्डिंग से थोड़ी ना अपने आप प्रोडक्शन शुरू हो जाएगा। तो इसे हम क्या कहेंगे, ये आप अच्छी तरह समझ लो। इसी को हम कहते हैं फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन।
इसीलिए मैं आंसर्स लिखाता नहीं हूँ, क्योंकि मैं सारे इंपॉर्टेंट लाइंस आपको एक बार मार्क कराता जाता हूँ। आप ये लाइंस मार्क करके रखो और जब आंसर लिखने का टाइम आए तो एक बार इंपॉर्टेंट लाइंस को चेक करो, तो आप आंसर आराम से लिख पाओगे। ठीक है, चलो अब नेक्स्ट आगे देखते हैं। देखो लैंड तो हमारे पास फिक्स्ड है, हमारे पास लैंड क्या है, फिक्स्ड है। लैंड को हम ज़्यादा घींच घांच के बड़ा नहीं कर सकते। बिल्डिंग आप एक की जगह चार मंजिला बना सकते हो, लेकिन लैंड तो जितनी है उतनी ही है। ऐसा तो है नहीं कि एक बीघा ज़मीन को घींच खाँच के लंबा कर देंगे, तो ऐसा नहीं हो सकता। Farming is the main production activity in the Palampur. Palampur की मेन एक्टिविटी farming है। सेवेंटी फाइव परसेंट लोग क्या कर रहे हैं बेटा, सब के सब डिपेंड ऑन the farming, सब के सब खेती कर रहे हैं। They could be farmers और फार्म लेबर्स, या तो वो खुद फार्मर्स हैं या फिर किसी और के फार्म में एज ए लेबर काम कर रहे हैं। The well being of this people is closely related to production on the, जो भी फार्म में उगता है उसी से ये लोग रिश्ता रखते हैं, मतलब इनका रिश्ता भी खेती से है। The remember that there is a basic constant in raising farm production. Land area under civil cultivation is practically fixed. Land का जो एरिया जो जिसमें हम कल्टीवेशन कर रहे हैं, जिसमें हम खेती कर रहे हैं, वो क्या है, फिक्स्ड है। ये आपको याद रखना है। उन्नीस सौ साठ में Palampur there has been no expansion in land area, अभी तक कोई एक्सपांशन नहीं हुआ है उन्नीस सौ साठ से लेकर अभी तक। ठीक है, आगे बढ़ें। Cultivation by some of the waste lands in the village has been converted to cult. जो पहले पुराने समय में जो ऐसे लैंड्स थे जिनका हम यूज नहीं कर पा रहे थे, अब क्या करने लगे हम, वेस्ट लैंड्स का भी यूज करने लगे। उनको क्या कर दिया हम लोगों ने, कल्टीवेट कल्टी खेती करने लायक ज़मीन में हमने उसे बदल दिया। ठीक है। These exist no further scope to increase farm product by new land under cultivate. अब नए लैंड्स हैं ही नहीं कन्वर्ट करने के लिए, जहां हम नए लैंड्स का कन्वर्ट करके हम अपना काम निकाल सकते। अब नई जगह तो है नहीं हमारे पास कि एक्स्ट्रा हम कहीं से ज़मीन ग्रो करें, तो ज, जो ज़मीन हमारे पास जितनी लिमिटेड ज़मीन है हमें उसी पर कुछ ना कुछ उगाना पड़ेगा ना, और इस ग्रोथ को हमें ज़्यादा करना पड़ेगा। मान लो हम पहले पाँच किलो गेहूं उगाते थे तो अब हमें पंद्रह किलो उगाना पड़ेगा, यही दिक्कत है। और इसी को हमें प्रोडक्शन को बढ़ाना है, तो वो हम कैसे करेंगे, चलो वो देख लेते हैं। ठीक है, अब देखो क्या कोई रास्ता है जिससे हम क्या करें, सेम लैंड पर हम ज़्यादा मोर ग्रो कर सकें, ज़्यादा खेती कर सकें। In some kind of crops grown and facilities available, कुछ जो अनाज हैं उनके साथ ऐसा किया जा सकता है। Palampur would resemble a village for western part of the state Uttar Pradesh. ठीक है, ये कहाँ है, उत्तर प्रदेश में। All land is cultivated in PALAMPUR. जितनी भी ज़मीन है सब पे क्या होता है, खेती होती है। No land is left idle. Normal मतलब ऐसे ही बेकार ज़मीन कहीं नहीं पड़ी हुई है। ड्यूरिंग the rainy seasons, यानी कि बरसात के मौसम में जब खरीफ की खेती होती है, फार्मर्स क्या उगाते हैं, याद रखना ये बहुत इंपॉर्टेंट है। खरीफ के सीजन में हम ज्वार बाजरा उगाते हैं, ज्वार और बाजरा उगाते हैं। These plants are used as cattle feed. Cattle feed यानी कि जानवरों को खिलाने के लिए यूज में आता है। ऐसा बात नहीं है ज्वार बाजरा इंसान भी खाते हैं। It is followed by cultivation of potato. इसको आलू उगाने के बाद किया जाता है। Between October and December in the winter season, और ठंड के दिनों में क्या होता है, रबी winter season, fields are sown with the wheat, यानी कि गेहूं उगाए जाते हैं। ठीक है, ठंडी के दिनों में क्या उगाया जाता है, गेहूं उगाए जाते हैं, मतलब इस समय रोप दिए जाते हैं, बो दिए जाते हैं। From the wheat production farmer keep enough wheat for the family. और जितनी भी गेहूं होती है उसमें से अपनी फैमिली के लिए पहले रख लिया जाता है कि चलो हमें साल भर खाना है गेहूं, तो हमें दस क्विंटल बीस क्विंटल इतनी हमारी फैमिली है, तो फैमिली के हिसाब से अपना अपना वो रख लेते हैं। और बाकी का क्या करते हैं, वो बेच देते हैं मार्केट में, जो मार्केट का नाम है रायगंज। ठीक है, a part of the land area is also developed to sugar cane. कुछ एक ऐसा इलाका भी है जो शुगर केन के लिए ज़्यादा अच्छे से डिवोटेड है, वहाँ पर सिर्फ शुगर केन यानी कि गन्ने की खेती होती है। शुगर को उगाने के बाद हम उसे गुड़ बना लेते हैं। क्या बनाते हैं, गुड़। और शुगर से मतलब आ, शुगर केन से क्या बनता है, शुगर, और बनता है जैगरी यानी कि गुड़। तो ये दो चीज़ें बनती हैं। शुगर से क्या क्या बनता है, जैगरी और गुड़। अब कह रहे हैं कि भाई साल में आप तीन तरह की खेती कर पा रहे हो, तो इसका कारण क्या है, इसका कारण है system of irrigation, well developed system of irrigation. जो सिंचाई की इनके पास पद्धति है ना, वो काफ़ी अच्छी है। इनको पानी अवेलेबल मिल जा रहा है, सिंचाई के लिए जो भी ज़रूरत सामान है वो आराम से मिल जा रहा है, जैसे कि इलेक्ट्रिसिटी, मोटर, है ना, ये हर चीज़ पड़ जाती है। और इरिगेशन बहुत ही खासा प्रभाव डालता है खेती पर। Its major impact was transform the system of irrigation. Irrigation का सिस्टम हमने क्या कर लिया, ट्रांसफॉर्म कर लिया, बदल लिया, बेहतर बना लिया। Persian wheels were till then used by farmers to draw water from the wells. कुएं से पहले पानी निकाला जाता था, है ना, और खेतों में सिंचाई की जाती थी, लेकिन बाद में हमने इलेक्ट्रिक रन ट्यूबवेल्स का यूज किया और ज़्यादा सिंचाई शुरू कर दी। सिंचाई ज़्यादा करी तो ज़्यादा खेत हमारे लिए अवेलेबल हो गए, ठीक है। हम ज़्यादा लार्जर एरिया पे सिंचाई कर सकते हैं अच्छी तरह। जितना ज़्यादा एरिया में हम सिंचाई करेंगे उतनी ज़्यादा खेती होगी, है ना। कुछ इलाकों में ट्यूबवेल्स गवर्नमेंट द्वारा भी इंस्टॉल कर दिए गए हैं, लगा दिए गए हैं, इससे भी लोगों को काफ़ी फ़ायदा हो जाता है, ठीक है। However farmers started setting up private tubewells, कुछ लोगों ने अपने प्राइवेट ट्यूबवेल्स भी लगा रखे हैं। Result by mid nineteen seventy the entire cultivating area two hundred hectare was irrigating. मतलब दो दो सौ हेक्टेयर का जो ज़मीन था वो सब इरिगेशन होने लगा। To grow more than crops one crop on a piece of land during the year is known as multiple cropping. जब एक ही साल में आप एक से ज़्यादा तरह के अनाज एक ही खेत में उगाओगे तो उसे हम क्या कहेंगे, मल्टीपल क्रॉपिंग, ठीक है। तो मल्टीपल क्रॉपिंग पे अगर कोई आपसे सवाल पूछेगा तो आप एकदम सिंपली बता सकते हो कि एक ही ज़मीन पर अगर हम एक से ज़्यादा तरह के अनाज उगाते हैं एक ही साल में तो वो क्या होगा, मल्टीपल क्रॉपिंग। और ये सबसे कॉमन वे है, सबसे कॉमन रास्ता है कि हम क्या करें, इंक्रीज कर लें अपने प्रोडक्शन को। प्रोडक्शन को इंक्रीज करने के लिए एक किसान एक ही साल में तीन तीन तरह की खेती उगाता है, ठीक है। अब हम थोड़ा सा और आगे बढ़ते हैं। मैं थोड़ा सा स्पीड में लेके जा रहा हूँ क्योंकि कुछ बच्चों के यूनिट टेस्ट स्टार्ट हो गए, ठीक है। तो यहाँ तो ऐसा कुछ खास नहीं है, लेकिन हाँ हम ये ये देख सकते हो आप हाई यील्डिंग वैरायटी के सीड्स, यानी कि इन सीड्स का अगर आप इस्तेमाल करते हो तो पैदावार ज़्यादा होगी, ठीक है। उसके बाद हम खाद का भी इस्तेमाल करते हैं, ठीक है, फर्टिलाइजर्स खाद का इस्तेमाल करते हैं। उसके बाद हमारे पास मशीनरी होनी चाहिए, तभी हम क्या कर पाएंगे, जल्दी से खेतों को हल चलाकर जोत पाएंगे, है ना। इस और मशीन को चलाने के लिए क्या चाहिए, डीजल की ज़रूरत पड़ रही है, ठीक है। देखो एक प्रोडक्शन के लिए हमें क्या क्या ज़रूरत पड़ी है, इधर मशीनरी भी ज़रूरत पड़ रही है, इधर सीड्स की भी ज़रूरत है, इधर फर्टिलाइजर्स की भी ज़रूरत है, इधर पेस्टिसाइड्स यानी कि कीटनाशकों का भी ज़रूरत है, वरना सारे खेती को, अनाज को क्या खा जाएंगे, कीट खा जाएंगे, है ना।
और उसके बाद हमें इरिगेशन भी करनी है, सिंचाई नहीं होगी तो फिर तो अनाज होगा ही नहीं। सिंचाई के लिए भी हमें क्या चाहिए, सबसे पहले तो एक सोर्स चाहिए पानी का। मान लो डैम हो गया, या फिर कोई नहर आ रही है तो नहर से भी हो जाएगा, या फिर आप मोटर लगा के पंपिंग सेट से पानी लेकर जाओ, या फिर आप इलेक्ट्रिसिटी के थ्रू भी लेकर जा सकते हो अपने घर से, जो ट्यूबवेल वगैरह है उसमें मोटर लगाकर आप इलेक्ट्रिसिटी की मदद से लेकर जा सकते हो। अगर आपको ज़्यादा अनाज चाहिए तो मैंने बताया ना कि हायर यील्डेड सीड्स, ज़्यादा पैदावार के लिए हमें क्या चाहिए, higher yielding variety seeds. H यानी कि हायर, वाई यानी कि यील्डिंग और वी यानी कि वैरायटी, ठीक है। तो ऐसे सीड्स चाहिए। उसके बाद हमें क्या चाहिए, इरिगेशन यानी कि सिंचाई के लिए व्यवस्था चाहिए। आपको मोटर से करो या फिर कैनाल से करो, कैसे भी करो आपको करनी ही पड़ेगी। उसके बाद हमें केमिकल चाहिए, फर्टिलाइजर्स चाहिए और ख, मतलब खाद चाहिए और पेस्टिसाइड्स चाहिए यानी कि कीटनाशक चाहिए जिनसे हमारे खेतों में कीड़े ना लगे, ठीक है। I hope आपको यहाँ तक समझ में आ गया। Farmers of Punjab, Haryana and western Uttar Pradesh were the first to try out the modern था। और ये जो मतलब खेती करने का तरीका है ना, ये मॉडर्न तरीका है, इसे हम क्या कहते हैं, modern farming कहते हैं। तो ये जो मेथड है ये modern farming का मेथड। अगर आपके पास बेहतर मशीनें हैं तो आप ज़्यादा बेहतर तरीके से जल्दी जल्दी काम कर लोगे। अगर आपके पास ट्रैक्टर है मान लो, तो आप उससे बहुत जल्दी क्या कर सकते हो, खेतों को जोत सकते हो, है ना। अगर आपके पास थ्रेसर मशीन है मान लो, थ्रेसर मशीन यहाँ पे अभी कहीं लिखा हुआ भी था, some of them like tractors खरीद कर आपने प्लगिंग कर ली एंड थ्रेसर्स मशीन खरीद कर उससे आपने गेहूं अलग कर लिया, मतलब धान का जो छिलका होता है वो अलग कर लिया और चावल अलग कर लिए। इस तरह के मशीनों से आप अलग अलग कर लेते हो। एंड हार्वेस्टिंग फास्टेस्ट, इससे क्या होता है कि आपकी जो खेती की स्पीड है, आपकी जो हार्वेस्टिंग है वो ज़्यादा बेटर और स्पीड वे में हो जाती है, स्पीडी वे में हो जाती है, ठीक है। अब देखते हैं PALAMPUR में तेरह सौ के जी पर हेक्टेयर क्या हुआ, वेट यानी कि गेहूं हुआ, ठीक है। और इसका कारण क्या था, हाई यील्डिंग वैरायटी के सीड्स थे। और नहीं नहीं और इनके सीड्स, हाई यील्डिंग वैरायटी के सीड्स का यूज करने के बाद क्या हुआ, तीन हज़ार दो सौ, पहले तेरह सौ के जी होता था, अब तीन हज़ार दो सौ के जी होने लग गया सिर्फ वैरायटी ऑफ सीड्स के चेंज करने से। तो आपने सिर्फ अगर आपने अपना बीज भी चेंज कर लिया सोच लो, तो नॉर्मल सीड्स से अगर आप एच why we यानी कि हाई यील्डिंग वैरायटी के सीड्स आपने यूज कर लिए तो आपका प्रोडक्शन सीधे डबल से ट्रिपल हो जाएगा, है ना। तो ये कितनी अच्छी बात है।
अब आगे देखते हैं, आगे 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 modern farming methods modern farming methods require the farmer to start with more cash than before. लेकिन modern farming के लिए आपको क्या चाहिए, ज़्यादा पैसा चाहिए। आपको ट्रैक्टर खरीदने के लिए पैसा लगेगा, आपको थ्रेसर मशीन के लिए पैसा लगेगा, इरिगेशन के लिए आपको पैसा लगेगा, तो ज़्यादा पैसे की ज़रूरत पड़ेगी। पहले के लोग क्या करते थे, सिंचाई का भरोसा ही नहीं था, भगवान भरोसे, जब बारिश होगी तो होगी, बारिश के भरोसे थे, ठीक है। खेत जोतने के लिए पहले बैलों का इस्तेमाल होता था, अब बैलों से काम चलता नहीं है। खाद हम पहले डालते ही नहीं थे, ठीक है। अब ये modern farming से कर, मतलब क्रॉप्स तो ज़्यादा होते हैं, बट इसके लिए पैसे भी तो ज़्यादा लग रहे हैं। लैंड क्या है, लैंड सस्टेन, देखो एक बार लैंड सस्टेन के बारे में देखते हैं। लैंड क्या है कि एक नेचुरल रिसोर्स है, ये हमें गॉड गिफ्टेड है, ये भगवान ने हमें दिया है, ठीक है। तो लैंड एक नेचुरल रिसोर्स है। It is necessary to be careful in its use, इसका हमें ध्यानपूर्वक यूज करना पड़ेगा, क्योंकि मान लो कोई आपने ज़्यादा पेस्टिसाइड से कुछ यूज कर दिया जिसकी वजह से मान लो खेत बंजर हो गए, तो आप उसकी जगह आपको खेत के ऑल्टरनेटिव्स नहीं है आपके पास, ठीक है। Scientific reports indicate that the modern farming methods have over use the natural resources का बेस। तो नेचुरल रिसोर्सेज का जो बेस है वो बहुत ज़्यादा यूज कर रही है, जैसे कि पानी बहुत ज़्यादा यूज हो रहा है, ग्राउंड वाटर की प्रॉब्लम होने लग रही है, है ना। तो इस तरह के जैसे कि हम मान लो ज़्यादा फर्टिलाइजर्स का यूज कर रहे हैं तो उससे भी प्रॉब्लम्स हो रही है ना। तो देखो अब आगे देखते हैं। Green revolution is associated with the loss of soil fertility due to increased use of chemical fertilizers. अच्छा, ग्रीन रेवोल्यूशन के तहत जब हमने मतलब फर्टिलिटी को लेकर काफ़ी प्रॉब्लम होने लगी। फर्टिलिटी को लेकर प्रॉब्लम का रीज़न क्या था? फर्टिलिटी को लेकर जो सॉइल फर्टिलिटी की रीज़न हुई उसका रीज़न ये था कि increased use of chemical fertilizers, हमने बहुत ज़्यादा मात्रा में क्या यूज किया तो केमिकल के खाद यूज किए, ठीक है। Also continuous use of ground water, हमने नीचे से ग्राउंड वाटर सारा यूज कर लिया। तो ग्राउंड वाटर या ट्यूबवेल इरिगेशन, जब सिंचाई हम ट्यूबवेल के थ्रू करते हैं तो नीचे के जो जल स्तर है, मतलब ज़मीन के नीचे का जो वाटर लेवल है वो क्या हो जाता है, वो कम हो जाता है, ठीक है। देखो यहाँ लिखा है ना सॉइल फर्टिलिटी को लेकर और ढेर सारी चीज़ें हैं, जैसे सॉइल फर्टिलिटी है, ग्राउंड वाटर है, ये सारी चीज़ें प्रॉब्लम क्रिएट करने लगती हैं। अगर ये सारी चीज़ें एक बार ग्राउंड वाटर कहीं से ख़त्म हो गया तो ग्राउंड वाटर फिर से रीस्टोर होने में काफ़ी लंबा समय लेगा, तो इससे एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम शुरू हो जाएगी। अगर ग्राउंड वाटर नहीं होगा तो खेती तो पॉसिबल ही नहीं है, ठीक है।
तो इसीलिए हमें हर चीज़ को प्रॉपरली यूज करना पड़ेगा। ऐसा नहीं है कि अगर हमारे पास पानी अवेलेबल है तो हमने पकड़ के इतना पानी यूज किया या इतना केमिकल यूज किया कि बस। अब देखो यहाँ लिखा है chemical fertilizers provide minerals which dissolve in water and are immediate available to plants. Chemical fertilizers क्या होते हैं कि फटाफट से पानी के साथ घुल जाते हैं और पौधों को जो मिनरल्स चाहिए वो ऊपर ही ऊपर दे देते हैं, जड़ों को ज़्यादा नीचे तक जाने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। ठीक है, अब हम चलते हैं नेक्स्ट। PALAMPUR में देखो, in Palampur about one third of the four fifty families families साढ़े चार सौ का वन फोर्थ, ठीक है, तो कितना होगा वन थर्ड, वन थर्ड होगा one fifty, am I right. One fifty families का पास कोई ज़मीन है ही नहीं, वन फिफ्टी फैमिलीज लैंडलेस है। ठीक है, one fifty families most of them Dalits, ये क्या है, सबसे नीची जाति के लोग हैं, have no land for, इनके पास कोई ज़मीन नहीं है खेती करने के लिए। बाकी के जो लोग हैं, of the remaining families who owned land, इनमें से दो सौ चालीस फैमिली का जो है वो सिर्फ बहुत ही छोटा सा प्लॉट, उनके पास बहुत ही छोटा सा प्लॉट है खेती करने के लिए। ठीक है, मान लो टू हेक्टेयर है ज़्यादा से ज़्यादा। Cultivation of such plot doesn't bring adequate income for the farmer family. जो इन इतनी छोटी सी ज़मीन पे खेती करने के बाद इनको इनकम ही ज़्यादा नहीं होती है, ताकि घर ही नहीं चल पाता सही से। ठीक है, अब देखो यहाँ you can see the large number of small plots scattered around the village in the picture. गांव में छोटे छोटे प्लॉट्स बने होते हैं ना, छोटे छोटे से जगह होते हैं जहाँ पे खेती चल रही होती है। ठीक है, these are cultivated by small farmers, ये छोटे छोटे किसानों द्वारा किया जाता है। On the other hand one more of the half area of the village is covered by plots that are quite large in size. गांव का एक बहुत बड़ा हिस्सा मान लो एक ही आदमी के हाथ में होता है और वो उस पर खेती करवाता है। ठीक है, in Palampur there are sixty family, साठ ऐसी फैमिली हैं, ठीक है, जो मीडियम है या फिर लार्ज फार्मर्स है, ये बहुत बड़े फार्मर्स है, who cultivate more than two hectares of lands. A few of the large farmers have land expanded ten hectares और मोर। कुछ फार्मर्स के पास तो दस से भी ज़्यादा हेक्टेयर जितने खेत हैं। तो फ्रेंड्स आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए पढ़ते।